वेलकम वेलकम मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और देखिए आपको देखकर पता लग गया होगा मैं बनाने जा रही हूँ custard, और वो भी कौन सा, vrat wala. और उसको हम बनाएंगे साबूदाने से। तो यहाँ मैंने एक कप साबूदाना ले लिया और उसे ड्राई रोस्ट कर लिया एक पैन के अंदर। और उसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ठंडा कर देंगे और फिर हम एक मिक्सी के जार में थोड़ा सा sendha namak के साथ उसे पीस देंगे चार से पाँच बार और फाइन पाउडर बना लेंगे देखिए। और उसके बाद एक लीटर दूध को मैंने उबलने के लिए रख दिया साइड में, और आधा कटोरी दूध मैंने जो है room temperature पे लिया और उसमें चार से पाँच चम्मच जो है आप इस साबूदाना पाउडर के डाल दीजिए। आगे हम किसी और चीज़ से भी बनाते हैं, वो भी आपको बताऊंगी कि आप क्या यूज़ कर सकते हैं। मेरे साथ बने रहिए। और बस इसके अंदर मैंने डाल दिया थोड़ा सा येलो कलर, और येलो कलर डाल के भी मैं क्या कर दूंगी, इसको मिक्स कर दूंगी। आप चाहें तो केसर का यूज़ करें अगर येलो कलर नहीं चाहते, और साथ में डाल दीजिए Vanilla. अगर Vanilla भी नहीं डालना तो ELACHI PD डाल दीजिए। इधर देखिए दूध बॉईल हो गया था, तो अब इसके अंदर हमने जो स्लरी बनाई थी ना, इसको छान दिया है। इसको छानने से क्या होगा कि लम्स बिल्कुल नहीं रहेंगे और आपका टेक्सचर जो है ना custard का बहुत स्मूथ रहने वाला है। तो बहुत अच्छे से इसको छान दीजिए। मैंने आगे भी एक रेसिपी आपको दी है विदाउट custard पाउडर के custard kaise banaye, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। अगर आपने नहीं देखी है तो ज़रूर देखें। और देखिए इधर दूध जो है हमारा उबलना शुरू हो गया था, तो पाँच से सात मिनट इसको उबलने देंगे, जिससे कि साबूदाना इसके अंदर अच्छे से फूल जाए और ये गाढ़ा होने लगे। और जब ये गाढ़ा होने लगेगा तो अब हमने इसके अंदर डाल दी है चीनी। चीनी मैंने आधा कप से थोड़ी सी कम डाली है, यहाँ की चीनी थोड़ी सी बारीक होती है, आप अपने हिसाब से डालें। और इसको थोड़ी देर पकने दें। और साथ में मैंने डाल दिया इसको Butter. ये Butter डाल के हमने इसको छान लेना है। अच्छे से इसको छान लेंगे कि अब भी लम्स ना रहें बिल्कुल भी। इस स्टेज पे भी आप चाहें तो इसको हैंड हैंड ब्लेंडर से ब्लेंड कर सकते हैं, जो कि आपका जो टेक्सचर है बहुत ज़्यादा स्मूथ रहे। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना, तो देखिए कितना मज़ेदार ये लग रहा है। अब आगे हम इसकी और तैयारी कर लेते हैं। उससे पहले हम इसको ढक के रख देंगे, क्लिंग करके रखेंगे, जो कि इसके ऊपर लेयर ना जमे, और room temperature पे छोड़ दें या फिर पंद्रह बीस मिनट के लिए जब ठंडा हो जाए तो फ्रिज में रख दें। और इधर जो फ्रूट्स हैं ना आपके पास, जो भी सीजनल फ्रूट्स आपको मिलते हो आप डालें। मेरे पास केला था, मैंने केला ले लिया, स्ट्रॉबेरी ले लिया। अगर आपके पास पाइनएप्पल हो आप वो भी डाल सकते हैं, आपके पास मैंगो हो आप वो ले लें। पर एक चीज़ का बहुत ध्यान रखें, कोई भी फ्रूट आप गर्म custard बेस में ना डालें, जब बिल्कुल वो ठंडा हो जाए तब डालें, नहीं तो क्या होता है कि वो बिल्कुल खट्टे हो जाता है या बहुत पनीला हो जाता है आपका custard. और इधर ड्राई फ्रूट्स भी मैं काट रही हूँ। देखिए मैं जो ड्राई फ्रूट्स आप चाहते हैं वो डालिए इसके अंदर। मैंने बादाम लिया था और थोड़ा सा पिस्ता ले लिया था। और बस अब custard का बेस बिल्कुल ठंडा हो गया, उसमें मैं अपने फ्रूट्स मिला रही हूँ।
सारे फ्रूट्स इसके अंदर मिला देंगे। थोड़े से हम ज़रूर बचाएंगे क्योंकि हमें गार्निशिंग करनी है अभी। गार्निशिंग है ना, जब कहते हैं कि पहले हमारे हम आंखों से खाते हैं फिर हमारा जी भरता है, तो उसको सुंदर तो दिखना बहुत ज़रूरी है। अब देखिए, अब बहुत हल्के हाथ से इसको हम क्या करेंगे, आ, मिला लेंगे। और उसके बाद हम क्या करेंगे, अपने जितने भी और फ्रूट्स हमने काटे ना, जैसे मैंगो है या किवी है, उसको भी हम इसके अंदर डाल देंगे और बस इसको डाल के अच्छे से मिला देंगे और हमारा custard बिल्कुल तैयार हो जाएगा। अब यहाँ पर मेरे पास ये वाले ग्रेप्स थे, मैंने ये डाले। आपको अगर ग्रीन ग्रेप्स मिल जाए आप वो भी डाल सकते हैं। आप चाहें तो टूटी फ्रूटी डाल दें इस टाइम पर, आप चाहें तो रेड वाली चेरीज़ डाल दें। मेरा यकीन मानिए, आप जब ये वाला custard खाएंगे ना, आपको महसूस ही नहीं होगा कि आप custard पाउडर जो के बिना वाला custard खा रहे हैं, vrat wala custard खा रहे हैं या sabodana wala custard खा रहे हैं। और देखिए अब हम इसको डिश आउट कर लेते हैं। तो मैंने दो तरीके से किया है, एक मैंने बाउल में कर दिया है और ये देखिए जो मैंने आपसे कहा था ना कि थोड़ा सा हम गार्निशिंग के लिए रख लेते हैं, तो मैंने ग्रेप्स और जो रेड चेरीज़ थी उनको बीच में से हाफ करके और थोड़े ड्राई फ्रूट्स के साथ अपना custard जो है डिश आउट किया है। देखिए कितना टेम्पटिंग लग रहा है, मन कर रहा है ना खाने का। देखिए कितना मज़ेदार लग रहा है ये। और दूसरा जो मैंने किया था, मेरे पास एक ग्लास का बाउल है, मैंने ग्लास का एक कप ले लिया और उसके अंदर मैंने custard डाला है। तो ना इतना कलरफुल लग रहा था वो, इतना क्योंकि ट्रांसपेरेंट है ना, तो उसके कलर्स इतने अच्छे से आप देख सकते हैं कितना मज़ेदार लग रहा है। तो मैंने थोड़ा सा इसके अंदर डाल दिया है। तो आप भी एक बार इस रेसिपी को ज़रूर बनाइए। अगर आपको पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट करके बताइए आपको कैसी लगी मेरी रेसिपी। और बेल आइकन दबाना ना।